दोस्तो टीवी इंडस्ट्री में हमें लगातार कई रुमांचोक सीरियल्स देखने को मिल रहे हैं और उन्हीं में से एक सीरियल है इश्क में मर जावा सीजन टू जो हाल ही में कलर्स चानल पर प्रसारिद किया गया है इस सीरियल की कहानी दर्शको का दिल जीकती हुई नजर आ रही है लेकिन उससे भी जादा पसंद किया जा रहा है अबिनेतरी हैली शा के किरदार को जो सीरियल में में लीड अक्टरिस की तौर पर रिधिमा का किरदार निभाती हुई नजर आ रही है और इनके इस किरदार को और इनके family members में कौन-कौन है तो आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको इन सब सवालों के जवाब देने वाले हैं जिसके बारे में शायद है आपने कभी आज से पहले सुना हो तो अगर आप भी अबिनेत्री हलिशा के family background के बारे में जाना जाती हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे और साथ ये टीवी इंडस्ट्री की ऐसी खुबसुरत अदाकारा के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना न भूले सीरल इश्ट में मर्जवां 2 में लीड अक्टर्स की तौर पर रिदिमा का करदार निभारे ही अबिनेत्री हलिशा अपने इस करदार के जरिये खुब famous हो रही है और लगातार दर्शकों से वो खुब वावाई लूट रही है लेकिन इस talented और खुबसुरत अधाकारा का सफर शुरू होता है एमधाबाद में खुद का छोटा सा business चलाने वाली middle class family से जहां इनकी ममी housewife की तौर पर family का ध्यान रखती है तो वह इनके पापा उनका छोटा सा restaurant चलाते है बता दे कि अभिनेतरी हैली शाह अपने माबाप के एक लौती संतान है जिनके parents को limelight में रहना बिलकुल पसंद नहीं है और शायद एक यही वज़ा है कि दर्शक इनके बारे में बहुत ही कम जानते हैं एक middle class family से belong करने के बावजूद भी अभिनेतरी हैली शाह ने अपने खुद के दम पर एहमदाबाद से पढ़ाई complete करने के दौरान ही 13 साल के उम्र में सीरियल गुलाल से अपनी acting career की शुरुआत की जो साल 2010 में छोटें परदे पर परसारित किया गया था और इस सीरियल में इनके शांदार प्रदशन को दर्शकों का जम कर प्यार मिला जिसके चलते इने स्वरागिनी खेलती है जिंदगी आख मिचोलीज और देवानशी जैसे कई सीरियल में काम करने का सुनहरा मौका मिला और सभी सीरिल्स में अभिनेत्री हैली शा ने अपने यादकार भूमिकाय निभा कर दर्शकों से जम कर पॉपिलरिटी हासल की है जिसकी चलते आज ये टीवी इंडस्ट्री की हाइस्ट पेर अक्टरस की लिस्ट में शामिल हो चुकी है और इसी की चलते इन्होंने आज भी अपने अक्टिंग करियर को बरकरार रखा है जो वर्तमान में सीरियल इश्क में मर जावाँ टू मेरे दिमा का किरदार निभा रही है बतादे कि अपने एक्टिंग करियर में इतनी सफलता हासिल करने के बावजूद भी अभी तक अपना घर नहीं बसाया है लेकिन अब जब अभी नेतरी हली शा अपने करियर के पीक पर थी तब खबरे थी कि अभी नेतरी अपने की को स्टार विजेंगर कुमारिया को डेट कर रही है लेकिन अभी नेतरी हली शाह ने इस बात को भी जूटा करार देते हुए बताया कि वर्तमान में ना तो ही किसी के साथ ही रिलेशनशिप में है और ना ही किसी को डेट कर रही है पिलाल हली शाह अपने एक्टिंग करियर पर फोकस कर रही है और अपने ममी पापा के साथ एक खुशाल जीवन वतीत कर रही है जिन से ये अपनी जान से भी जादा प्यार करती है तो दोस्तों आपको अपनी नेतरी हली शाह के फैमली बैग्राउंड के बारे में चान कर कैसा लगा आप अपनी राए हमें कमेंट पॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुरी ऐसी और चटपड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें